अस्सलाम वालेकुम and welcome to Wild Rush. आज की वीडियो यकीन माने बहुत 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 स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज मुझे मेरी तीन महीनों की मेहनत का फल मिला है। आज मैं आपको बहुत ही स्पेशल से बर्ड्स मिलवाने वाला हूँ, वो बर्ड जिसका जिक्र कुरान पाक की सूरह नमल में भी आया है। ये एक कलरफुल बर्ड है, एक मोनोगमस बर्ड है। इसके सर के ऊपर खूबसूरत सा ताज है। सैकड़ों किलोमीटर का सफ़र जो है बगैर रुके बगैर थके कर सकता है। इस बर्ड को पकड़ने के लिए हमने अभी तक के आज तक के सबसे ज़्यादा ट्रैप लगाए हैं, तकरीबन सौ से ज़्यादा ट्रैप हमने इसको पकड़ने के लिए लगाए हैं। मैं और मेरा कैमरामैन जो है रोज़ाना डेली की रूटीन पे थर्टी से फोर्टी किलोमीटर का सफ़र पैदल इसको पकड़ने के लिए, इसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए करते थे। तो फाइनली ये हमारे ट्रैप में फंस चुका है। तो स्टार्टिंग की इन्फॉर्मेशन से समझ गए होंगे कि मैं आज आपको कौन से बर्ड से मिलवाने वाला हूँ। तो बने रहेगा मेरे साथ और देखते रहेगा Wild Rush. तो जैसा कि मैंने पहले कहा, हमने इस बर्ड को पकड़ने के लिए इस पूरे जंगल में सौ से ज़्यादा ट्रैप जो हैं वो लगाए हुए थे। तो फाइनली वो हमारे ट्रैप में बड़ी गंदी तरह से फंसा हुआ है। तो हमारा आज का मेहमान, हमारा आज का गेस्ट है हमारा हुपोए, जिसको हुद हुद बोलते हैं। ये ज़्यादा, अब ये देखें कितनी गंदी तरह से फंसा हुआ है। अभी ज़्यादा और ना तकलीफ़ में आए, इसको मैं पकड़ रहा हूँ। तो मैं आपको ट्रैप दिखाना चाहूँगा। एक दो तीन, ये देखिए दो ट्रैप्स में बड़ी गंदी तरह से फंसा हुआ है। चार पाँच छः, हमने इतनी सी जगह पे छः ट्रैप जो अपने लगाए हुए थे। मैं आपको बताऊँ कि हम यहाँ पे रोज़ आते थे, जिन जिन टहनियों पे ये सुबह सुबह आके बैठते थे, हमने उन सब की सभी टहनियों पे जो है अपने ट्रैप्स लगा दिए थे। तो फाइनली बहुत सारे दिनों की मेहनत के बाद हमें हमारा जो शिकार वो मिल चुका है। तो अब मैं इसको यहाँ से निकालता हूँ। जहाँ जहाँ मैंने ट्रैप लगाए हुए थे, मैंने वहाँ पे सेंटर में बिल्कुल एक ट्रैप के साथ कॉकरोच भी बांधा हुआ था। तो कॉकरोच को खाने के लालच में जैसे ही आया, ये मेरे ट्रैप में फंस चुका था। तो अब मैं इसको निकालता हूँ। तो फिर इसको निकालने के बाद एक अच्छी सी जगह पे बैठ के आपको साथ इसकी जो है इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा। तो ये देखें, ये अभी मेरे हाथ में है, मेरी मेहनत तीन महीनों की, मेरे और मेरे कैमरामैन की मेहनत का फल। मैं आपको बताऊं कि मुझसे ज़्यादा मेरा कैमरामैन जो है खुश है। क्यों भाई? <laughs> तो अब एक अच्छी सी जगह पे जाके मैं आपके साथ इसकी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ, फिर इसको करते हैं हम रिलीज़। तो ये जगह बहुत बेहतरीन है, यहाँ पे बैठ के मैं आपके साथ इसकी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ। अभी आप जो मेरे हाथ में खूबसूरत और मासूम सा बर्ड देख रहे हैं, इसका साइंटिफिक नेम Upupa epops है। इसको इंग्लिश में हुपो कहते हैं। हुपो नेम एक्चुअली इसको अपनी खूबसूरत सी आवाज़ से मिला है। जब ये आपस में कम्युनिकेट करते हैं तो बहुत ही खूबसूरत सी आवाज़ हुप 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 इस तरह की आवाज़ निकालते हैं। इस वजह से इनको हुपो जो है नाम मिला है। तो पाकिस्तान और इंडिया में इनको हुदहुद के नाम से जाना जाता है। हुदहुद जो है अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। पंजाब में हमारे यहाँ हमारे इलाके में इसको चक्की रूहा चक्की हारा कहते हैं। चक्की रूहा चक्की हारा वो जो पुराने ज़माने में पत्थर की चक्की को जिस औज़ार के ज़रिए बनाया जाता था, आटा पीसने वाली चक्की को, उसको चक्की रूहा या चक्की हारा कहते थे। और इसकी जो बिल्कुल शेप है, चेहरे की शेप यहाँ से लेके यहाँ तक उस औज़ार की शक्ल से मिलती थी जिसको हमारी लोकल ज़ुबान में गेंती कहते हैं। तो आपके एरिया में इसको किस नाम से जाना जाता है, उस एरिया का नाम और इसके लोकल नाम को ज़रूर मेंशन किया करें, इससे आपका एरिया जो है प्रमोट होता है। मैं आपको बताऊं कि ज़्यादातर जो बर्ड्स की वीडियो बनाता हूं वो ज़्यादातर एशियाई बर्ड होते हैं, लेकिन इसके बारे में ये ख़ास बात है कि ये एशियाई बर्ड नहीं है, ये पूरे के पूरे एशिया में पाया जाता है, Europe में पाया जाता है, अफ्रीका में पाया जाता है। तो अब आते हैं ये किस तरह की जगहों पर रहना पसंद करता है। ये घने जंगलों में, नीम घने जंगलों में, वीरान जगहों पे जहाँ पे बहुत सारे दरख्त हों, पुरानी इमारतें हों, जहाँ पे कूड़ा क्रिकेट हो, वहाँ पे रहना पसंद करता है। गाँव में, देहातों में आप इनको जो है बड़ी तादाद में दे सकते हैं। ये hud hud अपना घोंसला खुद नहीं बना सकते, वुड पैकर बर्ड्स के ज़रिए बनाए गए दरख्तों में होल्स में रहना पसंद करते हैं। पुरानी इमारतों में वो दीवारें जहाँ पे ईंटें निकली होती हैं या जहाँ पे छोटी सी जगह हो, उसका मुंह तंग हो और अंदर से खुली हो, वहाँ पे ये रहना पसंद करते हैं। शीशम का दरख्त जिसको टाली कहते हैं, ज़्यादातर ये वहाँ पे रहना पसंद करते हैं। उसके बाद जो किक्कर का दरख्त होता है वहाँ पे रहना पसंद करते हैं और उसके बाद जो होता है आम का दरख्त, वहाँ पे ये रहना पसंद करते हैं। सूरज की पहली किरण के साथ ही ये अपने घोंसले से बाहर निकल आते हैं और अपना शिकार करते हैं, खाते पीते हैं और सूरज गुरूब होने से पहले पहले अपने घोंसले में वापस चले जाते हैं। इनके बारे में बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात ये कि ये सन बाथ लेते हैं। आप इनको सर्दियों में जब भी देखेंगे इस तरह की रेत वाली जगहों पर ये सन बाथ ले रहे होते हैं। इनका सन बाथ लेने का स्टाइल जो होता है बहुत खूबसूरत सा होता है। ये अपने दोनों पंख फैला के इस तरह से गर्दन पीछे करके मट्टी के साथ खेल रहे होते हैं, मट्टी को अपने ऊपर फेंक रहे होते हैं। तो इस अमल को सन बाथ कहते हैं। मेल और फीमेल नज़र आने में, देखने में दोनों सेम नज़र आते हैं। मेल के चेस्ट और क्रेस्ट के जो कलर होते हैं ये थोड़े से डार्क होते हैं। ये अकेले रहना पसंद करते हैं। बाज़ औक़ात आपको तीन चार पाँच के ग्रुप में भी नज़र आ सकते हैं खुराक को ढूंढते हुए। इनके खुराक खाने का तरीका बहुत कमाल का होता है कि आप देखेंगे देखते ही रह जाएंगे। ये अपने जो कीड़े को ढूंढते हैं तो उसको हवा में थोड़ा सा फेंकते हैं और फिर खा लेते हैं। सिक्सटी सेवन से सेवेंटी ग्राम तक इनका जो है वज़न हो सकता है। तो अब आते हैं इसके बॉडी टेक्सचर, बॉडी शेप की तरफ। आप ज़रा इसके पंख देखें कितने खूबसूरत हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं। जब ये हवा में उड़ता है तो इस तरह लगता है कि जैसे बड़े साइज़ की खूबसूरत बटरफ्लाई तितली उड़ रही है। अब आते हैं इसके चोंच की तरफ। आप इसकी चोंच देखें कितनी लंबी और कितनी आगे से मुड़ी हुई है, बहुत खूबसूरत चोंच है। इसके सर का जो आप ताज देख रहे हैं इसको क्रेस्ट कहते हैं। जब ये ख़तरा फील करता है, जब इसको कोई शिकारी नज़र आता है, तब ये अपना क्रेस्ट जो है फैला लेता है, अपना ताज जो है इस तरह से इस तरह फैला लेता है। आप इसका कलर देखें, मटियाला कलर का है और यहाँ से लाइट ब्राउन कलर का है, सारे का सारा कुछ इसी तरह से है। और इसके पंजे देखें, पंजे इसके इसकी बॉडी शेप के हिसाब से बहुत छोटे हैं, लेकिन ये बहुत तेज़ ज़मीन पे भाग सकते हैं। तो इनकी यहाँ से लेके यहाँ तक, चूंच से लेके टेल तक इनकी लंबाई जो होती है बारह इंच के करीब होती है। इनके अगर विंग स्पैन जो होता है, अगर इनके पंखों का फैलाव की बात की जाए तो अठारह इंच तक इनके पंखों की फैलाई जो होती है, फैलाव जो है वो हो सकता है। कई ज़्यादा ऊंचाई पे उड़ना पसंद नहीं करते, एक्चुअली नॉर्मल सी हाइट पे उड़ते होते हैं। लेकिन जब इनका वो कोई शिकारी से ख़तरा हो, किसी चील से ख़तरा हो, तो ये बहुत ज़्यादा हाइट पे भी उड़ सकते हैं। ये हर तरह के छोटे कीड़े मकोड़े, पतंगे खा लेते हैं, स्कॉर्पियन खा लेते हैं, छोटे मेंढक के जो होते हैं वो भी खा लेते हैं, छोटे सांप खा लेते हैं। ये एक मोनोगमस बर्ड है। मोनोगमस बर्ड वो जो ज़्यादातर एक ही फीमेल के साथ, एक ही जोड़े के साथ रहना पसंद करते हैं।
इनके बारे में बहुत सारी गलत अफवाहें हैं। वो ये कि जब तक ये ज़िंदा रहते हैं ये एक ही फीमेल के साथ, एक ही जोड़े के साथ ज़िंदा रहते हैं, जो कि सरासर गलत है। ये एक ही सीज़न में अपना एक जोड़ा बनाते हैं, अगले सीज़न में नया जोड़ा बना लेते हैं। अप्रैल से लेकर मई तक इनका ब्रीडिंग सीज़न होता है। एक फ़ीमेल दरख्तों में बनी होल्स में या पुरानी बिल्डिंगों की दराड़ों में जहाँ से ईंटें निकली हुई हैं वहाँ पे चार से लेकर दस तक वाइट कलर के अंडे देती है, जिसमें से पंद्रह से अठारह दिनों के बाद जो है बच्चे निकल आते हैं। फ़ीमेल का काम ये होता है कि उसने अंडों की हिफाजत करनी है, बच्चों की हिफाजत करनी है। ज़्यादातर अंडों के ऊपर जो है फ़ीमेल बैठती है, मेल भी बैठता है लेकिन फ़ीमेल की निस्बत कम। मेल का काम होता है खुराक लाना होता है, फ़ीमेल का काम जो होता है वो अंडों की हिफाजत करना होता है। फ़ीमेल एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का काम करती है, वो ये कि जब उसने घोंसले से बाहर जाना होता है तब अंडों के ऊपर, घोंसले के ऊपर बहुत ही गंदी जो है स्मेल को छोड़ जाती है, स्मेल रिलीज़ कर देती है, जो कि दूसरे शिकारियों को घोंसलों से जो है अंडों से बच्चों से दूर रखती है। हुदहुद के बच्चे तीस से चालीस दिनों के बाद उड़ान भरने के लिए तैयार होते हैं, अपना घोंसला छोड़ने के लिए तैयार होते हैं। एक साल के बाद hoopoe के बच्चे जो हैं फुल्ली अडल्ट हो जाते हैं। फीमेल अपने बच्चों की हिफाजत तब तक करती है जब तक उसको लग ना जाए कि ये बच्चे अब आज़ाद माहौल में आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने के काबिल बन चुके हैं। तो अगर आप इनको ढूंढना चाहते हैं, इनका घोंसला ढूंढना चाहते हैं, आपके पास बहुत सारे दरख्त हैं, बहुत सारी होल्स हैं, आपको नहीं पता कि ये कहाँ पे हैं, तो बड़ा आसान सा तरीका है। आप को जिस घोंसले से बड़ी गंदी सी स्मेल आए समझ लें ये उनका घोंसला है। ये बात उनके लिए है जो कि इन बर्ड्स के ऊपर रिसर्च करना चाहते हैं, इनके ऊपर काम करना चाहते हैं, इनको बचाना चाहते हैं। ये एंडेंजर्ड स्पीशीज़ नहीं है, मतलब कि इनकी इकसाम को कोई ख़तरा नहीं है। दुनिया में अब तक इनकी तीन के करीब इकसाम जो है वो पाई जा चुकी हैं, Eurasian hoopoe, Madagascar hoopoe and African hoopoe. अभी आप जो मेरे हाथ में देख रहे हैं इसको Eurasian hoopoe कहते हैं। पहले ये कॉन्सेप्ट था कि तीनों का तीनों जो है एक ही स्पीशीज़ से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन कलर्स की वजह से और दूसरी कुछ चीज़ों की वजह से इनको जो है फिर अलग अलग जो है स्पीशीज़ जो है तसव्वुर किया गया। तो बहुत सारी जगहों पर आपको नज़र नहीं आएंगे, बहुत सारे देहातों में आपको नज़र नहीं आएंगे। वजह यह है कि इनके रहने के लिए जो दरख्त थे वो हमने काट दिए हैं। तो अगर आपने इनको देखना चाहते हैं, दरख्त लगाएं और इस तरह की कीमती चीज़ों को बचाएं। तो अब आते हैं इनके लाइफ टाइम, लाइफ स्पैन की तरफ। इनका लाइफ टाइम बहुत कमाल का होता है, ये दस साल तक ज़िंदा रह सकते हैं। बाकी बर्ड्स की तरह ये हैंड टेम नहीं हो सकते। बहुत सारे लोग जो है इनका शिकार करते हैं, इनका हंट करते हैं, इनको पकड़ते हैं ताकि पिंजरों में इनको कैद कर सकें, इनको हैंड टेम कर सकें। मैं आपको बताऊं कि इनका बर्ताव, इनका रवैया जो है इंसानों के साथ कुछ ख़ास नहीं है। ये इंसानों के साथ रह सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास आएँ, आप इनकी मेहमान नवाजी करें, आप इनके खाने पीने के लिए सामान रखें, ये आएंगे। सिर्फ वही वजह है कि ये उस तरह से आपके साथ जो है एक अच्छा रिलेशन बना सकते हैं, वरना ये किसी भी तरह से हैंड टेम नहीं हो सकते। तो ये थी hoopoe hud hud चक्की हारा चक्की रूहा के बारे में एक शॉर्ट सी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन। अगर आप इनके बारे में कुछ भी जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इससे मेरे इल्म में, दूसरे जो रिसर्चर्स हैं उनके बारे, उनके इल्म में, जो परिंदों से प्यार करते हैं उनके इल्म में इजाफ़ा होगा। तो अब टाइम है इनको रिलीज़ करने का। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और रेप्टाइल एनिमल बर्ड के साथ। तो अब जल्दी से इसको रिलीज़ कर देते हैं। ये काफ़ी घबराया हुआ है, लेकिन बाकी बर्ड्स की तरह इसने शोर नहीं मचाया, इसने ज़्यादा मुझे काटा नहीं है अपनी चूंच से। तो वन टू थ्री गो! बाबा बाबा <laughs> वो गया।